Hello everyone, this is Shalini and आपका स्वागत है हमारे चैनल Meta Education में। इससे पहले वाली वीडियोस में हमने CTET 2019 जो दिसंबर का पेपर था उसके सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करा है। इस वीडियो में हम रिमेनिंग जो हिंदी के क्वेश्चंस हैं उसको सॉल्व करेंगे। ये बेसिकली उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने हिंदी को एज अ सेकंड ऑप्शन या एज अ सेकंड लैंग्वेज चुना है, पर जिन्होंने हिंदी को एज अ फर्स्ट लैंग्वेज भी चुना है वो भी इसको समझ सकते हैं, उनके भी कुछ डाउट्स इससे क्लियर हो जाएंगे। चलिए तो आज का लेक्चर शुरू करते हैं। ये हमारा पार्ट 5 है और इसमें जो लैंग्वेज हमने लिया है वो है हिंदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 141। निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न बच्चों की भाषा क्षमता के विकास में सर्वाधिक सहायक है? डाल डाल का इस्तेमाल करते हुए वाक्य बनाओ। अगर ये चीज दे दिया तो क्या उससे बच्चे का भाषागत विकास होगा, भाषा क्षमता विकसित होगी? सेकंड है, तितली कली के पास कब गई होगी और क्यों, इस पे उन्हें लिखना है। थर्ड है, तितली और कली ने क्या खेल खेला, इस पर कुछ लिखना है। या तुम्हारी मनपसंद किताब कौन सी है, इस पर कुछ लिखना है। इनमें से ऐसा कौन सा टास्क या कौन सा क्वेश्चन है जो दिया जाए जिससे कि वो सर्वाधिक सहायक हो किस चीज़ में, भाषा क्षमता के विकास में सर्वाधिक सहायक कौन सा होगा? Yes, the correct answer is option number 2, तितली कली के पास कब गई होगी और क्यों। देखिए इससे क्या है, एक कहानी का मंचन वो आपके सामने कर पाएंगे, तो इससे उनकी भाषा अभिव्यक्ति वाली जो एबिलिटीज़ हैं वो भी डेवलप होंगी। डाल डाल का इस्तेमाल करते हुए वाक्य बनाओ, ये तो केवल एक सेंटेंस बनाया काम खत्म, इससे कोई फायदा नहीं होगा। तितली और कली ने क्या खेल खेला, इसमें वो आंसर दे देंगे कि तितली और कली ने एक्स वाई जेड खेल खेला, खत्म कहानी। फोर्थ क्या है, तुम्हारी मनपसंद किताब कौन सी है, मेरी मनपसंद किताब ये वाली है, उन्होंने नाम लिख दिया, खत्म कहानी। ये एक एक सेंटेंस, एक एक सेंटेंस के आंसर हो गए, ये भी एक सेंटेंस का आंसर हो गया। पर जो क्वेश्चन नंबर 2 है उसमें क्या करा, तितली कली के पास कब गई होगी और क्यों, जब ये हमने बताया तो वो बच्चा पूरा पैराग्राफ लिखेगा, एक स्टोरी से बना देगा, तो इसलिए उसकी भाषा क्षमता का विकास यहाँ पर ज़्यादा होगा और ये सबसे ज़्यादा सहायक रहेगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 142। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आ रहे होंगे और क्वेश्चंस भी समझ में आ रहे होंगे। अगर आपके कोई भी डाउट है आप हमसे फ्रीली पूछ सकते हैं, और इस टाइप के अगर आपको और कंटेंट चाहिए और क्वेश्चन चाहिए या किसी भी और एग्जाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट metaeducation.co.in पर विजिट कर सकते हैं। वहाँ आपको ये टेस्ट सीरीज है, एमसीक्यूज है, फ्रीली एक्सेसिबल है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 142, सामाजिक अंतक्रिया की अवधारणा से संबंधित है। सामाजिक अंतक्रिया, ठीक है, जो सोशल इंटरेक्शन की बात करी थी वो किसने करी थी? स्किनर ने, पियाजे ने, चॉम्स्की ने या वाइगोत्स्की ने? इनमें से किसने सामाजिक अंतःकरण की क्रिया की बात की थी? जल्दी बताइए सोशल इंटरेक्शन की। ये हमने आपको पिछले वीडियोस में भी बताया था कि जो वाइगोत्स्की थे उन्होंने सामाजिक अंतःकरण की क्रिया की बात कही थी, तो इसलिए 142 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा वाइगोत्स्की। चॉम्स्की की थ्योरी और पियाजे और स्किनर की थ्योरी डिफरेंट है, जिसमें स्किनर ने बताया था ऑपरेंट कंडीशनिंग की थ्योरी दी थी, पियाजे ने हमारे कॉग्निटिव जो डेवलपमेंट होता है वो बताया था एंड चॉम्स्की ने लैंग्वेज डेवलपमेंट की बात करी थी, जबकि वाइगोत्स्की ने बताया था जेडपीडी का सिद्धांत। जेडपीडी क्या होता है? जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। उन्होंने बताया था कि बच्चा जब अपने तक लिमिटेड रहता है तो वो कुछ टास्क कर पाता है और ऐसे बहुत सारे टास्क होते हैं जो वो बिल्कुल कर ही नहीं पाएगा, पर एक ऐसा दायरा रहता है जहाँ पे वो कुछ टास्क किसी दूसरे की हेल्प से कर पाता है, तो उसी को उन्होंने जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट कहा था। मतलब जब हम कम्युनिटी या किसी और के साथ के साथ में आते हैं तो बहुत सारे काम हम करना सीख जाते हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर आपको इससे रिलेटेड और वीडियोस चाहिए वाइगोत्स्की की थ्योरी से रिलेटेड तो आप हमसे बोल सकते हैं, हम उस पर वीडियो बना देंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 143। स्किनर ने भाषा सीखने की क्रिया में डैश पर सर्वाधिक बल दिया। स्किनर ने किस पर बल दिया? अंतक्रिया पर, अनुकरण पर, भाषा अर्जन क्षमता पर या सृजनात्मकता पर? जल्दी से बताइए स्किनर ने इनमें से किस पर ज़्यादा बल दिया? 143 का कौन सा ऑप्शन सही होगा? Yes, the correct answer is अनुकरण। उन्होंने स्किनर ने जो अपनी ऑपरेंट कंडीशनिंग की जो थ्योरी बताई थी, उन्होंने कहा था हम अनुकरण करके, मतलब जैसा कोई दूसरा कर रहा है वैसा ही उसको फॉलो करके हम सीखते हैं, तो इसलिए अनुकरण पर उन्होंने स्किनर ने ज़्यादा बल दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 144। बच्चों की भाषाई क्षमताओं के आकलन के लिए सर्वाधिक सहायक है। अगर हमें बच्चों की भाषाई क्षमताओं का आकलन करना है तो उसके लिए सब सर्वाधिक सहायक क्या है? पहला, बच्चों की परस्पर अनौपचारिक बातचीत। सेकंड, बच्चों की कक्षा में औपचारिक बातचीत। थर्ड, बच्चों और शिक्षक की परस्पर औपचारिक बातचीत। या फोर्थ, बच्चों की शिक्षक द्वारा प्रदत्त अभ्यास कार्य करना। इनमें से कौन सा सबसे ज़्यादा भाषाई क्षमताओं के आकलन के लिए सहायक होगा? जल्दी आंसर दीजिए। 144 का क्या होगा correct answer? Yes, the correct answer is बच्चों की परस्पर और अनौपचारिक बातचीत। बच्चे जितना दूसरे बच्चों के साथ में इंटरेक्शन करते हैं बिना किसी पर्पस के, तो उनका उतना ही ज़्यादा डेवलपमेंट होता है। जो बच्चा क्लास में चुपचाप बैठा रहता है उसका लैंग्वेज के एस्पेक्ट में बहुत कम डेवलपमेंट हो पाता है। ठीक है, सेकंड ऑप्शन क्यों नहीं है सही? क्योंकि औपचारिक बातचीत में बच्चा केवल उतनी बात करेगा जितना उसे डिस्कशन करने के लिए कहा जाएगा, पर वो अगर अनौपचारिक बातचीत कर रहा है तो हर एस्पेक्ट, हर टॉपिक पर वो डिस्कस करेगा, अपनी जो रोजमर्रा की भाषा है उसको यूज़ करेगा। थर्ड क्यों नहीं है सही? क्योंकि शिक्षक और बच्चे के बीच में जो औपचारिक बात होगी वो भी बहुत लिमिटेड होगी, इसलिए थर्ड भी करेक्ट नहीं होगा। फोर्थ क्यों नहीं करेक्ट होगा? क्योंकि केवल अभ्यास कार्य दिया गया है, उसमें बच्चे को कोई भी लैंग्वेज तो यूज़ करनी नहीं है, केवल लिख जाएगा, लिख देगा वो मैक्सिमम से मैक्सिमम, या सोच के अपनी अभिव्यक्ति कर देगा, पर बोल नहीं रहा है। इसलिए अगर बच्चों की परस्पर औपचारिक बातचीत हो रही है तो वहाँ पर ज़्यादा बच्चों का डेवलपमेंट हो रहा है लैंग्वेज के एस्पेक्ट में। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 145। कौन सा प्रश्न कक्षा में बहुभाषिता को पोषित करता है? फर्स्ट, अच्छी लगने वाली महक को क्या कहेंगे?
सेकंड, बुरी लगने वाली महक को क्या कहेंगे? थर्ड, तुम्हारे घर में किस किस की महक आती है? फोर्थ, फूलों का नाम अपनी भाषा में लिखे। यहाँ पर क्वेश्चन है बहुभाषिता, मतलब डिफरेंट भाषा को कौन सा जो इसमें से स्टेटमेंट है वो सपोर्ट कर रहा है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर फोर्थ, फूलों के नाम अपनी भाषा में लिखो। बाकी सब में हम कुछ नहीं कह रहे हैं, वो जैसा क्वेश्चन पूछा बच्चा उसका आंसर वैसे ही दे देगा। पर अगर हम कह रहे हैं अपनी अपनी भाषाओं में आप अपने जो फूलों के नाम है वो लिखो। देखिए इससे बहुत अच्छी एक्टिविटी भी बन सकती है। बच्चे क्या कर सकते हैं कि उन्होंने अपनी अपनी भाषाओं में, मान लीजिए डिफरेंट दो तीन भाषा के भी बच्चे बैठे हैं क्लास में, तो उन्होंने अपनी अपनी भाषा में नाम लिख के दे दिए। अब क्या होगा, टीचर क्या करेगा यहाँ पे कि एक नाम जैसे गुलाब है, गुलाब को किसी और भाषा में रोज़ बोलते हैं, ठीक है, और किसी भाषा में उसे क्या बोलते हैं वो कहीं से पता कर कर चला, किसी बच्चे ने लिखा, तो क्लास में टीचर उस डिफरेंट भाषा में उस फूल को क्या कहा जाता है वो बच्चों को बता सकता है। तो इससे क्या होगा, और बच्चों को भी नॉलेज मिलेगी कि डिफरेंट लैंग्वेज में इस पर्टिकुलर फूल को हम क्या कहते हैं। तो इससे टीचर जो है बच्चों को डिफरेंट भाषा के बारे में समझा सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्या है क्वेश्चन। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे, कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 146। इस कहानी में पहाड़ी घाटी शब्दों का इस्तेमाल हुआ है, पहाड़ी इलाके से जुड़े हुए और शब्द सोचकर लिखो। ये क्वेश्चन है कि कोई कहानी है जहाँ पे पहाड़ी घाटी शब्दों का इस्तेमाल हुआ है, अब पहाड़ी इलाके से जुड़े और शब्द जो है बच्चे को सोच सोच कर लिखने हैं। ये अभ्यास प्रश्न डैश का उदाहरण है, किस चीज का उदाहरण है ये बताइए। पहला, संदर्भ में व्याकरण, शब्द भंडार में विकास, थर्ड शब्दकोश का विकास, फोर्थ पर्यायवाची शब्दों से परिचय। इसका जल्दी से आंसर बताइए कि 146 का हमारा कौन सा आंसर सही होगा। ये अभ्यास प्रश्न किस चीज़ का उदाहरण है? Yes, the correct answer is option number one, संदर्भ में व्याकरण। उससे क्या हो रहा है, हमें और शब्द लिख लिखवा रहे हैं, ठीक है, जुड़े हुए शब्द हमें लिखने हैं। अब पहाड़ी इलाके से जुड़े हुए, तो संदर्भ दे दिया उन्होंने पहाड़ी इलाका। बच्चा अगर कभी पहाड़ी इलाके में गया होगा या उसने कहीं कहानियां देखी होंगी, टीवी में कुछ सुना पढ़ा कहीं देखा होगा, तो वो उससे रिलेटेड और चीज़ें लिख सकता है। तो संदर्भ के साथ साथ उसकी जो व्याकरण है वो बढ़ रही है। कोई संदर्भ हमने कोई दे दिया, मतलब कुछ एक जो पूरा हमारा कॉन्सेप्ट है या कोई सीन हमने बता दिया, अब उसके आधार पे बच्चे को चीज़ें लिखनी है। तो यहाँ पर केवल शब्द भंडार में विकास नहीं हो रहा। शब्द भंडार में विकास तो हम वैसे भी बच्चे का कुछ भी लिखवा के करवा सकते हैं, कुछ भी बता के करवा सकते हैं, शब्दकोश का विकास भी नहीं हो रहा है, ठीक है, पर्यायवाची शब्द भी यहाँ पर नहीं बन रहा है, पर संदर्भ के साथ उसके व्याकरण का, संदर्भ में व्याकरण का विकास हो रहा है। यानी कि कोई कॉन्सेप्ट हमने बता दिया, उससे रिलेटेड वो सारे के सारे शब्द ढूंढ सकता है, लिख सकता है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 147, शिक्षण प्रक्रिया को रुचिकर बनाने में डैश शिक्षण सामग्री सहायक होती है। अगर शिक्षण प्रक्रिया में रुचिकर बनानी है तो इनमें से कौन सी ज़्यादा शिक्षण सामग्री सहायक होगी?
फर्स्ट ऑडियो वीडियो, सेकंड वैविध्यपूर्ण, थर्ड वीडियो परक, फोर्थ पत्र पत्रिकाएं। जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा इसका 147 का। Yes the correct answer is वैविध्यपूर्ण। वैविध्यपूर्ण क्या होता है? वर्सेटाइल जो कंटेंट अगर हम दे रहे हैं, मतलब बच्चों को audios, videos, lectures, PDF files, text files या फिर उनको प्ले करवा रहे हैं, ये सब अगर हम दे रहे हैं तो वो हमारे लिए ज़्यादा सहायक है केवल ऑडियो वीडियो पर या फिर पत्र पत्रिकाओं पर निर्भर रहने से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 148, प्राथमिक स्तर पर भाषाई क्षमताओं का विकास डैश है और साहित्य डैश है। प्राथमिक स्तर की अगर हम बात कर रहे हैं तो भाषाई जो क्षमताएं हैं उसका विकास क्या है वो बताना है। पहला है साधन साध्य, दूसरा साध्य उद्देश्य, थर्ड साध्य साधन, फोर्थ है उद्देश्य और साध्य। 148 का करेक्ट आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। Yes the correct answer is साध्य और साधन। भाषाई क्षमताओं का विकास क्या है हमारा? साध्य है, हमें वो काम करना है किसी चीज के द्वारा, हमारा पर्पस है भाषाई क्षमताओं का विकास करना। और साहित्य वो क्या कर रहा है वहां पे हमें एक साधन प्रदान कर रहा है। साहित्य की मदद से हम अपना जो साध्य है यानी कि भाषा क्षमताओं का विकास करना उसको पूरा कर पाएंगे। तो साहित्य हमारा साधन हो गया और भाषा क्षमताएं हमारे साध्य हो गए। I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 149, प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? फर्स्ट, अपने द्वारा कही गई बात की तार्किक पुष्टि करना। सेकंड, भाषा का सृजनशील एवं कल्पनाशील प्रयोग करना। थर्ड, रचनाओं के माध्यम से विभिन्न विषयों से जुड़ना। फोर्थ, भाषा संबंधी व्याकरण को पूर्णतः कंठस्थ करना। प्राथमिक स्तर पर अगर हम देखें तो कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है ये बताना है। पहला है अपने द्वारा कही गई बात की तार्किक पुष्टि करना। अगर हम अपने द्वारा कोई बात कर रहे हैं उसकी पुष्टि कर रहे हैं तो, तो इसका करेक्ट आंसर हमारा जल्दी बताइए 149 का कौन सा होगा। Yes the correct answer is option number 4, भाषा संबंधी व्याकरण को पूर्णतः कंठस्थ करना। जो उद्देश्य नहीं है वो बताना था, तो इसलिए केवल कंठस्थ करना जो भी व्याकरण है वो प्राथमिक स्तर पर हमारा उद्देश्य नहीं होता, बल्कि जो उद्देश्य होता है वो क्या क्या होते हैं, अपने द्वारा कही गई बात की तार्किक पुष्टि करना, बच्चा बोल सके, ठीक है। सेकंड, भाषा का सृजनशील एवं कल्पनाशील प्रयोग कर सके। थर्ड क्या था, रचनाओं के माध्यम से विभिन्न विषयों से जुड़ना, ये उसका उद्देश्य थे। पर जो उद्देश्य नहीं है वो है कंठस्थ करना, रटना उद्देश्य हमारा कभी नहीं होता। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 150, कक्षा में भाषा की डैश के प्रति डैश बनकर उसका उपयोग भाषा शिक्षण में करना चाहिए। इसका कौन सा फिलअप्स में कौन सा आंसर आएगा जल्दी बताइए। फर्स्ट है विविधता विद्वान, सेकंड विविधता संवेदनशील, थर्ड संवेदनशीलता कठोर, फोर्थ एक रूपता संवेदनशील। 150 का correct answer is option number 2, विविध, विविधता संवेदनशील। कैसे होगा ये समझते हैं। कक्षा में भाषा की विविधता के प्रति संवेदनशील बनकर उसका उपयोग भाषा शिक्षण में करना चाहिए। हमें कक्षा में जितने भी भाषा की जो विविधता है, जो वर्सेटिलिटी है, उसके प्रति संवेदनशील होकर ही उसका प्रयोग करना चाहिए। आई होप आपको ये सारे जो वीडियोस हमने बनाए हैं वो समझ में आए होंगे और आज का भी वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको ये अच्छा लगा देन प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए जिनको इस कंटेंट की ज़रूरत है, अपने groups, WhatsApp group, Facebook group पर इनको शेयर कीजिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं then subscribe our channel. Thank you and have a nice day.